गुद बॉरिंग स्टूरेंट्स जैसे आपको पता है कि अब कोवीड की जो निवी वेव आई है ओमिक्रॉन और कुछ डेल्टा की भी वेरियंट्स अभी यहां हमारे आसपास गूम रहे हैं तो केसिस गोह ज़्यादा बढ़ गए हैं तो आपको पता ही है कि गाइडलाइन जो आई है वो ओफलाइन आपकी पढ़ाई यहां में लग ओनलाइन हो जाई है यह ओफलाइन बंद हो चुकी है तो ओनलाइन के लिए मैं आपको नेक्स चेप्टर जो हमारा है ट्रास्फोर्मेशन ओफ एक्वेशन उसका वीडियो मापको शेर कर रहा हूँ जहां पर भी आपको ऐसा लगे कि यहां मुझे प्रोब्लम है तो आप मुझे बात में बता देना मुझे लगता है कि सारे स्पुरेंट्स ग्रूप में है और अगर कोई ग्रूप में नहीं है तो उनको भी एड कर लें चाहे वो बीए का है चाहे वो बीएस्टी का है सेवन चेप्टर तक हमारा पूरा हो चुका था और सेवन चेप्टर में जो फिफ एक्साइज के कुछ क्योरी मेरे पास आई थी तो मैंने वह सॉल्ट करके कल ग्रूप पे डाल दिये थे आप वहां से चेक कर लें आज हम स्टार्ट कर रहे हैं, एच चेप्टर, जिसका नाम है Transformation of Equation Transformation, नाम से पता लगता है कि Equation को Transform करना है, चेंज करना है, को से उसमें अलग चेंज़ी जाएंगे अब हम कैसे चेंज करते हैं? अपना परपस क्या होता है? we have an equation of nth degree let us suppose तो उस equation को हमें transform करना है किसमें किसी दूसरी equation में अब यह तो है दूसरी equation भी उसकी degree भी उतनी ही होगी अब बात बची कि उसका और में transform करने की ज़रूरत क्या पड़ी कई बार क्या होता है कि complicated equation होती है उसको solve करना easy नहीं होता या हम कुछ और facts वहाँ से exhibit कर सकते है therefore we can transform the given equation अब जो transformed equation है उसका relation always given equation के साथ होता है वो कैसा relation हो सकता है कि उसके coefficients match कर सकते है उनके बीच में कुछ symmetry बन सकती है या roots के बीच में कुछ symmetry या relation बन सकती है तो always कुछ ने कुछ relation तो मिलेगा such type of activity is called transformation of equation तो यहाँ पे हम transform करेंगे equation को first article आपका roots with sign change अब तो पिछले chapter में हमने roots निकालना सीखा था कि किसी भी equation का चाहँ वो किसी भी degree की है उसके roots कैसे निकालते हैं different methods हमने पढ़े हैं अब दूसरी जो transformed equation है उसके roots के sign changed होने चाहिए जैसे मालिया यहाँ पे M1, M2, M3 अगर roots हैं given equation के तो हमें एक transformed equation बनानी है जिसके roots होंगे minus M1, minus M2, minus M3 understand तो इसके लिए यह article है और article का statement है to transform an equation into another whose roots shall be equal in magnitude but opposite in the sign to those of the given equation कहने का मतलब है कि roots तो same होंगे magnitude में but sign अलग होगा sign change होगा plus का अगर पहले वाली equation का root है तो दूसरी का minus का होगा और पहले वाली का minus का है तो दूसरी वाली का यानिके transformed equation का plus का होगा तो उसके लिए let us suppose that alpha 1, alpha 2, alpha 3 and alpha N be the roots of the given equation और equation दे रखे यहाँ पे first जिसको f x से यहाँ पे शोग गिया हुआ है a0 x raise to power N plus a1 x raise to power N minus 1 plus a2 x raise to power N minus 2 and so on up to N is equal to 0 एनिक टीरी की equation है जिसके coefficients है a0, a1, a2 up to An तो हमें क्या चाहिए हमें एक new equation चाहिए जिसके roots हों इन सब के negative तो हमें इसका मतलब क्या चाहिए minus alpha 1, minus alpha 2, minus alpha 3 and minus alpha N type के root चाहिए ऐसी equation हमें बनानी है transform करनी है अब we know that if the new equation is in y देखो अब हमने suppose किया है कि वही जब transformed equation माल यह y में है तो क्या होगा x को minus y से या y को minus x से represent कर सकते हैं therefore y is equal to minus x और x is equal to minus y तो जो given equation है equation 1 है जहां जहां पे x है वहां पे हम क्या put कर देंगे minus y पूट कर देंगे minus y जब पूट किया given equation के अंदर तो क्या बट जाएगी a note into minus y raise to power N plus a1 minus y raise to power N minus 1 up to so on last में a N तक गया है equal to 0 अब यहां पे जो आपके पास है y तो हमने निकाल लिया बहार जो minus sign हमें यहां पे visible हो रहा है इस minus 1 की power N N minus 1 N minus 2 यह सारी आएगे अब हमें पता तो नहीं है कि N है क्या अब N even है odd है we don't know अगर E1 होता तो हम minus 1 raise to power E1 degree तो वहां पे 1 उपर देते तो अब हमें पता ही नहीं तो उसके लिए हम क्या करेंगे अभी हम कुछ नहीं कर रहे हमने इसी form में इसको रिख लिया तो क्या करेंगे हम next step में हम minus 1 raise to power N से throughout left hand side में और right hand side में हम multiply करते हैं और उसको हमने जब multiply किया तो क्या बन जाएगा अब ये बन जाएगा minus 1 raise to power 2N minus 1 raise to power 2N minus 1 अब इस form में अगर आ गया है तो इसका तो हम पता सकते हैं कि कौन सा odd है कौन सा even है it means जहाँ पे power 2N है वहाँ पे सारा 1 positive आ जाएगा जहाँ पे 2N minus 1 या 2N plus 1 है वहाँ पे minus आ जाएगा इस तरह से we can say minus 1 raise to power 2N minus 1 raise to power 2N minus 1 up to A N into minus 1 raise to power N को कि throughout multiply किया था ये आपके पास equation आ जाएगा तो अब आपको पता है कि जहाँ पे even degree है वहाँ पे 1 और जहाँ पे odd degree है वहाँ पे minus 1 इन सबकी values given जो आपने equation बनाई थी उसमें put कर दिया equation number यहाँ पे लिखा तो नहीं हुआ है बट आप इसको जिसमें सबसे last equation आपको देशोर ही है इसके अंदर put कर दिया तो आपके पास बन गया ये A note y raise to power N minus A1 y raise to power N minus 1 plus A2 y raise to power N minus 2 and so on up to A n into minus 1 raise to power N is equal to 0 अब क्या करेंगे यह आपके transform हो चुकी है बट क्या करेंगे जहाँ पे y है वहाँ पे x वहाँ पीश लिख देंगे तो equation क्या पर नहीं A note x raise to power N minus A1 x raise to power N minus 1 plus A2 into x raise to power N minus 2 and so on up to minus 1 raise to power N is equal to 0 which is the required transformed equation अब यहाँ से हमने क्या देखा जो first equation जो given है उसमें और जो transformed equation है उसमें क्या difference है यह लगबग सेम है बट जहाँ पे x की power N minus 1 है x की power N minus उसके बाद N minus 1 उसके बाद N minus 2 उसके बाद N minus 3 जहाँ जहाँ पे odd आएंगी जहाँ जहाँ पे odd degree आई वहाँ वहाँ पे क्या हुआ sign change हो गया minus आगया नीचे लिखा भी हो आए रूल में we know that when we write minus x for the x the sign of the coefficients of the terms with odd powers of x changes तो odd power वालों की सब के coefficient की sign change हो गया rule क्या बादा change sign of coefficient of the terms with odd powers of x in the given equation तो given equation में जहाँ जहाँ पे odd power आपको दिख रही है वहाँ पे minus करते हैंगे तो transformed equation आपको मिल जाएगी और इस transformed equation के roots given equation के roots के opposite sign के होंगे this is the required transformed equation यह article था आपका ऐसे ही second है यह तो था कि भी roots के sign change हो जाएए अब roots किसी number से multiply हो जाएए next article आपका ऐसा है roots multiplied by a given number तो इसके लिए statement है to transform an equation into another whose roots are m times those of the given equation. पिछले में तो sign change था, इसमें m times, यानि कि multiply by number m. तो इसको लिए क्या करेंगे, जैसे पिछला article अगर आपको समझ में आ गया, तो जहां उसमें हमने x की जगर minus x पूट किया था, यानि कि y और x में हमने transform किया, y is equal to minus x था, यहां पे multiply by a number आना है, तो let us suppose that alpha 1, alpha 2, alpha n, यह roots है, given equation के, given equation वैसे ही है, इसमें कोई change नहीं है, तो it is required to find out an equation whose roots are m times the roots of 1, that is m alpha 1, m alpha 2, m alpha 3 and so on, m alpha n, किसी number से multiply होगे हैं, तो if the new equation is in y, then the functional relation between the roots of the two equations can be written as y is equal to mx, जैसे पिछली article में हमने y is equal to minus x पूट किया था, क्योंकि sign change था, यहां पे y is equal to mx है, क्योंकि m से multiply है, तो therefore x की value क्या होई, y upon m, जैसे वहां पे x की जगह minus y पूट किया था, ऐसे ही यहां पे x की जगह y by m पूट करना आपको, यह substitute करना है, तो substituting x is equal to y by m, equation 1 में क्या बन जाएगा, a0 into y by m raised to power n, plus a1 y by m raised to power n minus 1 and so on, up to a n is equal to 0, अब आपको यहां पे extra quantity y की power n तो ठीक है, y की power n minus 1 भी ठीक है, लेकिन निच्चे आपका m की power n आएगा, तो multiplying y m की power n throughout, दोनों साइड, left hand side में और right hand side में, m की power n से multiply करोगे, तो coefficient पहला क्या बन जाएगा, y की power n का coefficient बन जाएगा, a0, और y raised to power n minus 1 का coefficient बन जाएगा, m into a1, and so on, देखागे equation दे रखिये, यह equation given है, चलो इसको ऐसे देखे लो आप, multiplying throughout by m raised to power n, therefore, this is equal to a0 y raised to power n, plus m into a1 y raised to power n minus 1, plus m2, m की power 2, into a2 y raised to power n minus 2, and so on, up to m raised to power n into an is equal to 0, तो अब यह transformed equation आपके आगई है, तो सिर्फ क्या करना आपको, जहाँ पे y है, उसको x से प्लेस कर देना है, तो x कर दो क्या बन जाएगा, a0 x raised to power n, plus m a1 x raised to power n minus 1, plus m2 a2 x raised to power n minus 2, and so on, up to m raised to power n, into a n is equal to 0, which is the required transformed equation, इस तरह से आपको देखना है, अब rule क्या बना, इसमें, जैसे पिछले में rule क्या बना था, कि old powers के साथ minus लगा देंगे, इन कोफिशेंट को, otherwise, प्लस लेंड देंगे, इसमें क्या रोलमन आप देखो, first, जो x की power n है, उसका कोफिशेंट तो यहाँ पे भी a0 है, लेकिन जो second है, यानि कि x की power n minus 1 है, उसमें कोफिशेंट a1 m से multiply हो गया है, और x raised to power n minus 2 में, a2 m स्केर से multiply हो है, यानि कि m की power अब बढ़ती जाएंगी, it means, first, जो leading term है, उसका कोफिशेंट में not change, और उसके बाद, m, m स्केर, m की power 3, m की power 4, and so on, इस तरह से, यह इसकी power, multiply होते गई, बढ़ती गई, यह rule बना है आपका, if m is equal to 1, note में रखे है, if m is equal to 1, roots of the transformed equation will be equal in magnitude, but opposite in sign to the roots of the given equation, m is equal to minus 1 हो, तो क्या हुआ, roots तो होंगे same magnitude में, but sign opposite होगा, if roots of the given equations are to be divided into m, divided by m, it means they are to be multiplied by 1 by m, आप समझते हैं इस बास को तो, divided by m का मतलब है, multiply by 1 by m, तो इसमें confusion नहीं होना है, मैं थड़ी आई रहेगा आपका, ओके मेरे खाल से, थोड़़़दा ही करेंगे, ज़्यदा तो फिर ठीक नहीं रहेगा, आप दो आर्टिकल आज प्रिपेर करेंगे, इसके बाद जो next है, तो रिमूदा फ्रेक्शनल कोफिशियन, यह और रेसिप्रोकल रूट्स, यह हम कल कर लेंगे,